डेली वर्ल पब्लिक स्कूल, इंडियास नमबर वन इमर्जिंग स्कूल, जहां है काडमेक्स, स्पोर्ट एंड परफॉर्मिंग आर्ट का बहतरीन कॉंबिनेशन एड्मिशन्स ओपन फ्रम प्री नर्सरी तो नाइज कोरोना की वज़े से बंद हुई हवाई सेवा 25 मई सोंबार से फिर शुरू हो जाएगी किशनगर आने वाली दिल्ली, हैदराबाद और एंडाबाद फ्लाइट का शुरूल भी जारी कर दिया गया है और 9.30 बजे वापस हैदराबाद के लिए उडान बरेगी इसी तरीके से एंडाबाद फ्लाइट दो फैर 2 बजे एरपोर्ट पर लेंड करेगी और 2 बच कर 40 मिनट पर वापस एंडाबाद के लिए उडान बरेगी जबकि दिल्ली की फ्लाइट 3 बच कर 50 मिनट पर किशनगर एरपोर्ट पर उतरेगी और शाम 4 बच कर 15 मिनट पर वापस उडान बरेगी इस दोरान यातियों से लेकर एरपोर्ट स्टाफ तक को सोचल डिस्टेंसिंग और सेनिटाइजेशन का पूरा ध्यान रखना होगा फिलाल एरपोर्ट में भी सबी विभागों को सेनिटाइज किया जा रहा है वहीं दूसरी और कोविट 90 के संक्रमन को रोकने के लिए जहां एरपोर्ट अथुरिटी दोरा एरपोर्ट पर सोचल डिस्टेंसिंग मिन्टेंग करने के लिए बड़े बदलाव किये गए वहीं एरलाइन भी चाक चौबद है एरक्राफ में पाइलेट और एर होस्टेस अब पीपी किट में नजर आएंगे एर होस्टेस के लिए पीपी किट गाउन जैसा होगा पाइलेट और एर होस्टेस के अलावा फ्लाइट में सबी क्रू मेंबर्स भी पीपी किट में नजर आ सकते हैं हर आने जाने वाले विमानों को एरलाइंस द्वारा सेनेटाइस किया जाएगा इसके साथ ही यातियों को साफधानी बरतने के लिए भी कहा जा रहा है एरपोर्ट और फ्लाइट में किसी जगे कोट टच नहीं करना है और नहीं आमने सामने आकर यातियों को बाचीत करनी है इसके लिए एरपोर्ट प्रिशाशन की और से दिशानिर देश जारी किया रहे है साथी यातियों को अब खास तोर पर ये ध्यान रखना होगा कि उन्हें एरक्राफ्ट में जो सीट बुक है उसके अलावा किसी भी दुसी सीट को या जगे को टच नहीं करना है इसके साथ ही अब एरपोर्ट पर आने वाले प्रितेख यातियों को थरमल स्केनर से जाना जाएगा जबकि एरलाइंस के स्टाफ की थरमल स्केनिंग संब्दित एरलाइंस द्वारा ही की जाएगी एरपोर्ट पर यदि कोई यात्री थर्माल स्केनिंग में सस्पेक्टेट आता है तो आगे की जाँच मेडिकल टीम द्वारा की जाएगी और यात्री को कुरिंटेन करनी की सुविदा पिर्शाशन द्वारा की गई है झाल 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 झाल